नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपने ही good living channel पे और भाई हमारे यहाँ तो बारिश हो नहीं रही है अभी। बादल तो खूब आ रहे हैं, लेकिन बरसात हो नहीं रही। और कल रात को भी मैंने यही सोच के पानी नहीं दिया पौधों में कि बारिश होगी, लेकिन अब सुबह सुबह जैसे ही मैंने थोड़ा सा मॉइस्ट किया प्लांट को, घटाव भी हो रही है, अलग रहा जैसे बरसेंगे, लेकिन फिर भी मन नहीं किया कि अब तो रात की तरह ही अब फिर बेचारे सूखे रह जाएं। और देखो दोस्तों, जब भी मैं सुबह पानी देती हूँ ना पौधों में, ये छोटी छोटी चिड़िया ऐसे नहाती है आके, इन पत्तों पे से पानी गिरता है ना, तब ये देखो, ये जूम करके दिखा रही हूँ वरना भाग जाएंगी ये। छोटी छोटी सी ये ऐसे नहाती हैं। तो ये समझो कि जब आप plants लगाते हो ना, ये मैं जान के दिखा रही हूँ आपको, तो बहुत सारी चीज़ों को plants अट्रैक्ट करते हैं, पूरी की पूरी नेचर आपके घर में आ जाती है। और बस यही चीज़ें होती हैं दोस्तों जो आपके garden को और भी खूबसूरत बनाती हैं। Garden एक garden ही नहीं होता, वो पूरी नेचर को अट्रैक्ट करने का एक मीडियम होता है। यहाँ गिलहरी भी आती है, छोटी चिड़िया भी आती है, अपना घोंसला भी बनाती हैं, क्योंकि उन्हें बड़ा सेफ लगता है कि ये, उन्हें भी पता होता है कि जब आप प्लांट से इतना प्यार करते हो तो अगर हम इनके garden में घोंसला बनाएंगे तो किसी भी तरह की आ, कोई रुकावट भी नहीं होगी, कोई नुकसान भी नहीं होगा। आ, लेकिन यहाँ हमारे यहाँ बंदर खूब आते हैं, तो थोड़ा सा हमें भी ध्यान रखना पड़ता है आ, कि कोई छेड़छाड़ ना करे वो उनके साथ, जैसे बिल्ली होगी, बंदर हो गए। तो चलो भाई, कभी धूप आई जा रही है और कभी घटा हो रही है, चलते हैं garden में। और आज बात करेंगे दोस्तों Hibiscus के ऊपर। Hibiscus के मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते हैं, क्योंकि Hibiscus सबका फेवरेट प्लांट है और मोस्टली garden में लोग इसे उगाते हैं, लेकिन कुछ गलतियों की वजह से हमारे Hibiscus के प्लांट खराब हो जाते हैं। तो उन्हीं के बारे में डिस्कस करेंगे। और वो सारी बातें भी दोस्तों मैंने खुद के एक्सपीरियंस से ही सीखी है और वही आपके साथ भी हो रहा होगा। और क्या पता कोई मेरी ऐसी बात जो कि आपके साथ हो रही हो वो आपके काम आ जाए। तो दोस्तों सबसे पहली बात, जैसे कि मैं सनलाइट वाला Hibiscus दिखा रही हूँ, जान के दिखा रही हूँ क्योंकि Hibiscus को धूप बहुत पसंद है। अगर अपने आउटडोर कहीं ऐसी जगह पे रखा हुआ है कि डेकोरेशन के लिए है वैसे ही, और वहाँ धूप नहीं आती अच्छी खासी, तो आपके Hibiscus में फ्लावरिंग नहीं होगी। और सेकंड बात दोस्तों कि Hibiscus को थोड़ी सी बंधी हुई मिट्टी पसंद है। वैसे तो हम और पौधों की मिट्टी थोड़ी सी पोरस बनाते हैं ताकि पानी एकदम से ड्रेन आउट हो जाए, लेकिन इसके प्लांट को, इसकी जड़ों को पानी खूब अच्छा लगता है कि कुछ देर पानी रुके। देखो पानी रुकना नहीं चाहिए, ड्रेनेज होल से बाहर आना चाहिए, लेकिन मिट्टी ऐसी होनी चाहिए कि मॉइस्चर को थोड़ी देर होल्ड करके रखे ताकि इसकी जड़ें अच्छे से पानी में भीग जाए।
और तीसरी बात दोस्तों कि अगर आपने Hibiscus लगाया है तो उसकी टाइमली प्रूनिंग भी ज़रूरी है। अगर आप उसको प्रून नहीं करोगे तो वो फिर ऐसे ढीला डाला सा हो जाएगा, लेगी लेगी सी ब्रांचेज हो जाएँगी। और अगर आप उसको प्रून करते हो तो फिर आपका Hibiscus बहुत हेल्दी नज़र आएगा। और जब भी आप दोस्तों Hibiscus उगाते हो कटिंग के ज़रिए, कटिंग के ज़रिए उगता है ये, तो बस आपने इसी बात का ध्यान रखना है कि आप उसको या तो पहले पानी में ग्रो कर लो या फिर सोइल में भी उगा रहे हो तो आउटडोर अगर आपके कहीं शेड वाला एरिया है या साइड में आप उसको पहले रख के उगा सकते हो। जब आप उसकी ग्रोथ देखो तो फिर आप उसको थोड़ा थोड़ा सा अच्छे से ग्रोथ हो जाए तब तो फिर आप थोड़ा थोड़ा सा उसको इम्पार्शियल सनलाइट में रख सकते हो और plants के बीच में छुपा के। और इसी तरीके से दोस्तों आप कई तरह की वैरायटीज अपने garden में उगा सकते हो। इसमें हाइब्रिड भी आप घर में कटिंग से उगा सकते हो, ये वेरीगेटेड है इसको भी आप उगा सकते हो। व्हाइट वाले Hibiscus को, मल्टी पेटल वाले को, डबल पेटल वाले को, सिंगल पेटल वाले को, किसी भी तरह का Hibiscus अगर आप अपने आसपास देखते हो जो कि आपको अच्छा लगता है। और इस टाइम दोस्तों Hibiscus में बढ़िया फ्लावरिंग हो रही होगी तो कलर का ऑप्शन भी आपको मिल जाएगा कि मेरे पास ये कलर है मैं ये वाला उगा लूं। और सबसे बड़ी बात कि अगर आपके पास पहले से Hibiscus के प्लांट है और आप उनको मल्टीप्लाई करना चाहते हो तो भी ये परफेक्ट सीजन है Hibiscus के प्लांट को मल्टीप्लाई करने का। और सबसे अच्छी बात यही है दोस्तों Hibiscus की कि आपको एक बार लगाने के बाद इसको दोबारा कुछ नहीं करना पड़ता। एवरग्रीन पौधा है और सारी गर्मी भर फूल देता रहता है ये। और हमारे यहाँ तो सर्दी बहुत कम टाइम के लिए होती है, तो ये समझ लो कि सारे साल इसमें फूल आते रहते हैं। वो अलग बात है हम इसकी प्रूनिंग कर देते हैं अच्छी शेप देने के लिए और इसकी वेल ग्रोथ के लिए। तो Hibiscus दोस्तों बहुत सुंदर पौधा है, अगर आपके पास नहीं है तो आप जरूर लगाना। और कटिंग वाला मेरा वीडियो देख लेना, कटिंग से कैसे आराम से Hibiscus से उगाया जाता है। अभी मेरे ख्याल से तीन चार दिन पहले मैंने वीडियो बनाया था, तो वो वाला एक बार वीडियो देख लेना। और उसी तरीके से दोस्तों आपके पास कोई भी प्लांट है और आप उसको मल्टीप्लाई करना चाहते हो तो उसी तरीके से आप उसको मल्टीप्लाई कर सकते हो। और इस टाइम दोस्तों आप कहोगे Hibiscus को हमें कहाँ रखना चाहिए, तो भी इसको बिल्कुल बरसात के पानी में रखो। जितना अच्छा बारिश के पानी में भीगेगा उतना ही अच्छी इसकी ग्रोथ होगी। और बारिश का पानी दोस्तों अगर आप पौधों में खाद भी नहीं डालते हो ना तो नेचुरल खाद का और खुराक का काम करता है। आ, क्योंकि रेन वाटर में दोस्तों इतने सारे मिनरल्स होते हैं, वो पौधों के लिए बहुत अच्छे होते हैं। बहुत सारे मैक्रो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं रेन वाटर में जो कि पौधों के लिए खुराक का काम करते हैं नेचुरली। और रेन वाटर दोस्तों वैसे भी थोड़ा सा एसिडिक होता है, जिससे कि plants की ग्रोथ बढ़ने के साथ साथ फ्लावरिंग भी उसमें अच्छी होती है।
और ये आप लोगों ने नोटिस किया होगा, बरसात आने के बाद जब धूप खिलती है तब फूल खिलते हैं या आप अपने plants को देखते हो तो आपको ज़्यादा पहले से ग्रीन नजर आते हैं। एक तो plants की जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस है वो बढ़ जाती है, स्टोमेटाज बारिश का पानी गिरने से ओपन हो जाते हैं, जिससे वो जो प्रोसेस है वो और ज़्यादा एनहेंस हो जाती है। और जैसे कि मैंने बताया कि एसिडिक वाटर होता है तो फूल जिस प्लांट में आपके खिल भी नहीं रहे होंगे ना, उसमें भी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो ये थे कुछ Hibiscus के सीक्रेट्स वेल ग्रोथ के लिए। अब आते हैं इसकी प्रॉब्लम के ऊपर। तो भाई कई बार ऐसा होता है कि Hibiscus एकदम से आपका सूख जाता है, दो तीन दिन के अंदर आप देखते हो अरे ये क्या हुआ इसमें, है ना, होता है ना ऐसा कई बार। तो उसका सिर्फ दोस्तों सबसे बड़ा कारण तो यही है कि आपका ड्रेनेज होल बंद ना हो गया हो। इसको पानी भले ही पसंद है, लेकिन किसी भी पौधे का अगर ड्रेनेज होल बंद हो जाता है वो खराब होना शुरू हो जाता है। तो ये चीज आपको देखनी है कि आपके plants का ड्रेनेज होल बंद ना हो। आ, उसको आपने नीचे से देखना है कि सारे के सारे होल खुले हुए हैं। सबसे बड़ी दिक्कत तो भाई यही होती है, मेन तो यही होती है और कुछ नहीं होती। और नहीं तो भाई फिर आप थोड़ा सा सोइल को चेक करो कि कहीं उसमें कुछ इन्फेक्शन तो नहीं लगा हुआ या कुछ गड़बड़ तो नहीं है मिट्टी में। उसके लिए आप ब्लैक पेपर पाउडर का, हल्दी का, सिनेमन पाउडर का यूज़ कर सकते हो। अगर आपको कोई ऐसा इंसेक्ट दिखाई देता है, दीमक वगैरह दिखाई देती है जो अंदर अंदर जड़ को खा रही हो, तो ये एक मतलब बहुत रेयर सा कारण होता है। आ, लेकिन वैसे ज़्यादातर समस्या आपको ड्रेनेज होल की मिलेगी। आ, लेकिन फिर भी ये वाला कारण भी हो तो आप मिट्टी की खुदाई करके और उसमें ये आप कर सकते हो। और इससे भी ना जा रही हो दीमक तो फिर आप भाई थोड़ा सा केरोसिन ऑयल लेके उसकी दो चार बूंदे पानी में डाल के वो भी आप सोइल में डाल सकते हो, तो उससे भी कोई नुकसान नहीं होगा और दीमक का जो प्रभाव है पौधे पे वो खत्म हो जाएगा। तो सबसे अच्छी बात यही है दोस्तों इस प्लांट की कि एक तो ये वैसे खूबसूरत लगता है लगा हुआ, और दूसरा जब इसमें बड़े बड़े साइज के फूल आते हैं ना, और इतने बड़े साइज के फूल बहुत कम पौधों में होते हैं, तो भी लोगों को ये बहुत अच्छा लगता है। और कलर भी इसके बहुत सारे आते हैं, देसी में तो चलो लिमिटेड से कलर हैं, लेकिन हाइब्रिड में आपको बहुत सारे कलर मिलेंगे, जो कलर आपको अच्छा लगता है वो मिलेगा। तो बिल्कुल अगर आपके पास नहीं है तो नर्सरी से आप ट्राई करना, लगाना इसको, बहुत सुंदर लगेगा। और अब तो बरसात का सीजन है ना, जल्दी से ग्रो कर जाएगा, अच्छे अच्छे फूल आएंगे। और एक बार अगर ये अच्छे से जड़ पकड़ लेगा फिर तो अच्छा चलेगा चलेगा। और ये देखो मैंने हर तरीके से Hibiscus लगा रखे हैं, कटिंग के जरिए मिक्स एंड मैच करके भी लगा रखे हैं, अलग अलग भी लगा रखे हैं। और मोस्टली मेरे जो प्लांट है Hibiscus के ये सारे आ, मतलब कटिंग से ही तैयार हुए हुए हैं। और बस ऐसा लग रहा है जैसे बारिश आने वाली है।
लेकिन फिर भी मैंने तो पौधों में पानी दे ही दिया, हल्का हल्का शावरिंग कर ही दी थी। तो बस लगाइए सुंदर सुंदर प्लांट, करिए सारी नेचर को अपनी तरफ अट्रैक्ट, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में दिखाया। और बहुत रेयर होता है ये, आ, क्योंकि ये छोटे छोटे पंछी हैं, डर के भाग जाते हैं। तो मैं भी बड़ी दूर से वीडियो बना रही थी इनकी और आपको दिखाना था कि देखो कितनी सारी चीज़ें आपके पास आ जाती हैं जब आप नेचर के खुद करीब जाते हो तो आपके पास भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो बस दोस्तों, उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कुछ प्रॉब्लम आपकी सोल्व हुई होगी, फिर भी कुछ रह गई हो तो कमेंट करके मुझे बता देना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर किया करो, और जिसने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो कर लिया करो भाई, ताकि आगे अच्छी अच्छी वीडियोस आपको मिलती रहें। वैसे मुझे कहना अच्छा नहीं लगता <laughs> लेकिन फिर भी चलो कोई बात नहीं। आ, चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, take care of you and your plants.